Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं assistant engineer civil in PWD department PCL TCL में जो सैलरी रहती है, starting salary after new pay commission वो कितनी रहेगी उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है, आपको यहाँ पे काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मिलने वाली हैं। तो सबसे पहले अगर हम PWD के बारे में बात करें तो पिछले साल ही एग्ज़ाम हुआ था और नोटिफिकेशन भी आई थी। और नोटिफिकेशन के टाइम में आप यहाँ पे देख सकते हो कि पे स्केल बताया गया था सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास जो फिक्स्ड अमाउंट रहेगा यहाँ पे मेंशन करा गया था। ग्रेड पे या जो बेसिक पे रहती है उसके बारे में कुछ नहीं बताया था, फिक्स्ड अमाउंट बताया था यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद अभी जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ उसके साथ जो नोटिफिकेशन आई है और वहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कॉन्ट्रैक्ट पे अमाउंट होंगे तो उनको सिक्सटी परसेंट मिलेगा first cell of applicable level eighteen. तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो यहाँ पे ग्रेड पे रहेगा PWD डिपार्टमेंट की स्पेसिफिक हम बात करें तो चौवन सौ और यहाँ पे छप्पन हज़ार सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक ये जाता है लेवल एटीन। तो यहाँ पे जो सबसे पहला लेवल होगा वहाँ पे उसका सिक्सटी परसेंट तो छप्पन हज़ार सौ रुपये उसका सिक्सटी परसेंट जब आप करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा जो स्टार्टिंग सैलरी होगी इन PWD डिपार्टमेंट की मैं बात कर रहा हूँ तो तैंतीस हज़ार छः सौ साठ रुपये। तो यहाँ से जो है अब स्टार्टिंग होगी। पहले की पे कमीशन से सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास से स्टार्टिंग होती थी और अब तैंतीस हज़ार छः सौ साठ से होती है। तो देख, आप लगभग देख सकते हो छः हज़ार का जो है इंक्रीज़ हुआ है सैलरी में नए पे कमीशन के बाद। उसके बाद जैसे कि पीसीएल में हम बात करें तो यहाँ पे सोलह हज़ार छः सौ पचास से लेके उनतालीस हज़ार और यहाँ पे ग्रेड पे भी मेंशन है अट्ठावन सौ, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप जो देखोगे एच पी सी एस के जो रिवाइज्ड पे रूल्स हैं तो यहाँ पे जो अट्ठावन सौ है उसके लिए स्पेसिफिक तो कोई नहीं है मतलब ग्रेड पे के लिए, लेकिन यहाँ पे अगर हम सत्तावन सौ की बात करें तो यहाँ पे साठ हज़ार नौ सौ, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग छत्तीस हज़ार के आसपास सैलरी बनेगी। और अगर हम अट्ठावन सौ की बात करेंगे तो लगभग सैंतीस हज़ार सैलरी आपकी स्टार्टिंग होगी टीसीएल में और पीसीएल में, ठीक है। बाकी जैसे ही इनके रिज़ल्ट आते हैं, फ़िलहाल तो इनके जो स्क्रीनिंग टेस्ट टेस्ट रहता है उसके रिज़ल्ट नहीं आए हैं, फिर उसके बाद इंटरव्यू की डेट आएगी, इंटरव्यू का जब रिज़ल्ट आएगा उसके बाद डिपार्टमेंट की तरफ से जो लिस्ट आती है अपॉइंटमेंट की, तो वहाँ पे जो सैलरी होती है वो मेंशन होगी, तो उस टाइम भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा, तो वहाँ से भी आपको टोटली क्लियर हो जाएगा, एग्जैक्ट नंबर आपको दिख जाएंगे वहाँ पे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।